एक फोटोग्राफर जिसके पास सूपर हुमन एबिलिटीस है इस सिरियल कियर से एक छोटी सी बच्ची को कैसे बजाएगा और अपने पैर को कैसे फिर से पालेगा यही इस मूवी की स्टोरी लाइन है आज की मूवी वर्ल्ड आफ साइलन्स यह 2006 की कोरियन मूवी में आपको इस लने करने वाला हूं यह एक मिस्टेरियस ठ्रिलर मूवी है तो चलिए शुरू करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हमें टैलेंट शो का एक सीन दिखाया जाता है यहां एक लड़का इस टैलेंड शो में जाने वाला होता है विसके पास एक स्पेशल एबिलिटीस होत पुइब देखते हैं कि मेरी फ्रेंड ने मुझे एक निकनेम दिया था पisis नेकसिर में हमें दीखता है कि एक पुलिस ओफिसर जिसका नाम आर्थर है यह पूलिस टेशन में, उसका जो इसका पुलिस नोख दिखता है, यह बहुती लेजी है इसलिए इसे डाट रहा होता है, एक जोर है जिसको आर्थर को पकड़णा है और उससे पकड़ने रहा, इसे वो गेम्स खेल रहा है पर इसके सुपिरियर को अच्छा नहीं लग रहा है। इसका सुपिरियर इसे काम करने के लिए बोलता है। नेक्सिन में हमें दिखता है कि जॉन एक घर आ चुका है। यह जो गर है इसना रेंड किया होता है। इस घर के ओनस कुछ 15 दिनों के लिए बाहर गए होते हैं तो 15 दिनों के लिए यहाँ वो रहने माला होता है। यह एक फिनामेनल फोटोग्राफर होता है। अब नेक्सिन में इसने जो सब फोटोज ली होती है एक मैगजिन वाली को दिखा रहा होता है। इस मैगजिन वाली को इसके फोटो बहुत ही पसनाते हैं यह कही थी है कि next month तक तुम अगर यहां रुके तो हम तुमें बहुत जादा पैसे दे सकते हैं John solo काम करता है पस सिर्फ इन के लिए वो काम करें इसलिए उसे hire करना चाहते है John इस पर कुछ नहीं बोलता क्योंकि इसे इस country में नहीं रहना नेकसिन में हमें फिर से आर्था दिखाय गया है वो अपने partner के साथ एक station पर आ रहा होता है तो चोह है यह उसे station पर मिलने वाला है इसका जो partner है इसे care होता है कि जिस तरह से तुम रह रह हो एसा तुमें नहीं रहना चाहिए Arthur अकला उता है और अपने आपकी कभी भी वो care नहीं करता वो इसे चाहने वाला नहीं है तो वो जिस तरह से उसे चाहिए उसी तरह से जीता है उसका friend उसे कहता है कि तुम मेरे साथ डिनर के लिए आ सकते हो पर इसके लिए वो मना कर देता है स्टेशन पर एक अंधिया औरत को कुछ मैगजिन सेल करते हो दिखता है तो उससे पूरे मैगजिन वो बाई कर लेता है बहुत ही कमपेशनेंट पुलिस ओफिसर है जो भी सब इस दुनिया में गलत होता है इस सब से इसे फरक पड़ता है अब नेकसिन में हमें दिखता है कि आर्थर और जॉन ये दोनों एक की ट्रेन में जॉन चोर को देख रहा होता है जोर के साथ कुछ गुंडे है और ये एक लेड़ी का पर्स छिलने वाले होते है जोर फिर उसके पास आता है उसे कुछ बाते करने लग जाता है जब इटेन स्टॉप हो जाती है तो जोर को ये जोर अपने सातियों के साथ बाहर निकाल लेता है आर्थर भी इसे स्पॉट कर लेता है और इनका पीछा करता है जोर इस लेड़ी को कहा रहा होता है कि उस लेड़ी का पर्स इसे नहीं लेना चाहिए इस चोर ने फिर इसे मारने के लिए बातरों में लाया होता है आर्थर इसका पीछा कर रहाता है और इसे अभी भी गेम से खेल रहाता है आर्थर को मालूम है ये जो चोर है कोई बुरा चोर नहीं है ये किसी को भी हट नहीं करता अपने किसी फ्रेंड की तरह ही इसके वो चेस करता है यह जब इसे पकड़ रहाता है तब यह आर्थर को उसके superior का call आजाता है एक murder हुआ होता है इसके investigation के लिए उसे बुलाई जाता है murder scene पर जब आर्थर पोछता है तो वहाँ एक चोटी लड़की का murder हो चुका होता है अम नेकसिन में हमें दिखता है एक छोटी लड़की जिसका नाम क्रिस्टी है यह जॉन के घर के बाहर खड़ी हुई है इसके साथ फॉस्टर केर ओफिशियल भी है याद में जॉन से मिलता है जॉन कहता है कि जो फैमिली यहां रह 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 थी यह 15 दिनों बाद आने वाली है याद जो क्रिस्टी है इसका खायाल यह फैमिली रखने वाली थी फॉस्टर केर ओवाला उसे खहता है कि जो सिट्वेशन है यह बहुत ही complicated है यह फॉस्टर केर केर वाला उसे कहता है कि जो लड़की है इसके पास जाने के लिए कहीब भी नहीं अगर तुम इसे 15 दिनों के लिए रख लो तो बहुत ही सही होगा, यह तुम्हें ज्यादा ट्रबल भी नहीं करेगी, जॉन भी इसके लिए अब मान जाता है, नेक सिन में हमें आर्थर क्राइम सिन की फोटोस देखता हो दिखता है, क्राइम सिन होता है, यहाँ बार एक डॉ इसके बात नेक सिन में हमें जॉन का पास दिखाया गया है, जॉन के स्कूल में एक नई लड़की आई थी, मूवी के फीर्स में हमने देखा था, कि इसी लड़की ने सुुसाइड कर लिया था, पहले दिन पर किसी से भी बात करने से डर रही थी, पर यह फिर जॉन के पास तो उसके लिए blanket लेकर आती है नेक्स दिन जब आता है तो breakfast के लिए जॉन सिर्फ snack ही लाता है यह लड़की कहिती है कि तुम्हें जादा healthy खाना चाहिए जॉन ने कुछ भी सुना नहीं इस तरह से वो उसको ignore कर देता है अब नेक्स दिन में हमें दिखता है कि Arthur और उसके boss को और एक class मिल चुकी है इस murders का अब pattern उबर कर आ रहा है यह एक serial killer का काम है अब इन्हें पता चल जाता है Christie से मिलने उसके पहले जो foster care में उसका खैल रखने वाली जो होती है वो आती है इसका नाम Elena होता है Elena फिर Christie के बारे में पुछती है वो कैसी है उसका हाल कैसा है यह सब उसे पुछती है Christie केती है कि John मुझसे जादा बाते नहीं करता वो हस्ता भी नहीं और कभी-कभी मुझे आंसर भी नहीं करता Elena उसकेती कि उसे awkward मैसूस हो रहा होगा Christie ज़रा नाराज होती है तो उसे वो cheer up करती है Elena केती है कि क्या इस तरह से तुम अपनी मदर से मिलने वाली हो Christie की जो मदर होती है यह hospital में होती है यह coma में होती है इसी वज़े से Christie का खैल नहीं रख पाती Christie के father मर चुके होती है इसलिए इसे foster care में रहना पड़ता है Nixon में John City में गुमता हो दिखता है वो inspiration ढूंटे ढूंटे City में अलग-अलग spot पर आता है एक जगा पर हो जाता है तब एक बच्चा सड़क पर बेठा हुआ होता है सड़क पर पड़ा हुआ जो खाना होता है वो वो खा रहा होता है John फिर उसके पास जाता है उसे उसके घर पर लेकर आता है जब वो घर में देखता है तो इस बच्चे की मदर मर कर पड़ी हुई होती है इस मदर का खुन इसके फादर नहीं किया है तो यही वो रुकता है पुलिस को कौल लगता है पुलिस में आर्थर जब वहाँ पहुचता है तब यहाँ situation खराब हो चुकी होती है जो father था इस घर में बहुत चुका है उसके हाथ में knife है यह कह रहा है कि मेरे बच्चे को मैं नहीं छोड़ सकता अपने बच्चे को अपने साथ ही उसे रखना है तो इसलिए एक चाकू लेकर वो अपने बच्चे के गले पर रख रहा होता है यानि कोई उसे arrest ना कर पाए जॉन negotiate कर रहा होता है आर्थर जो जॉन को यहाँ दिखता है तो हाश्य चकित होता है जॉन फिर इस फादर को समझाता है वो कहता है कि मुझे मालूम है कि तुम इसे अच्ची लाइफ देना चाहते हो पर यह impossible है कि तुमने देखा था किस तरह से यह रह रहा था यह फादर भी अब समझ जाता है और रोने लग जाता है अपनी लाइफ जो है यह नीचे रख देता है जॉन रात में एक बार में आता है आज उसे अपनी जो फ्रेंड है इसकी बहुत ही याद आ रही होती है यह फ्लैशबेक में इन दोनों का सीन दिखाया जाता है जॉन और उसकी फ्रेंड चत पर है उसकी फ्रेंड आज बहुत ही डिस्टर वे यह इसे पुछता है कि क्या हुआ है यह उसे कुछ यह बता नहीं होती तो यह कहता है कि तुम्हें मालूम है कि हुँ पता कर सकता हूँ उसकी फ्रेंड फिर उसे पता देती है उसके जो स्टेफ फादर होते है इसका शोशन कर रहे होते है यह इससे बहुत इंपारेस्ट होती है कुछ लड़के वहाँ आगे होते हैं और यह सुन लेते हैं अब स्कूल के बच्चों को यह पता चल चुका है वैसे वह बहुत इंपारेस्ट हो जाती है अब हमें रिजन मिल चुका है क्यों जॉन की फ्रेंड ने अपने आपको फास लगा लिया था जॉन की जोसब पावर से जैसे मोगे आगे चलेगी वैसे हमें पता चलता रहेगा हम नेकसिन में आर्थर और उसका फ्रेंड हमें दिखते हैं जो केस है इसे वो डिसकस कर रहे होते हैं क्या सिमिलरीडीज है यह वो चेक करे होते हैं सोचते सोचते इन्हें पता चल जाता है कि जो सब चोटी लड़कें मर रही है यह सब फॉस्टर केर की है इनके जो पैरन से यह मर चुके हैं नेकसिन में हमें दिखता है कि रात में बहुत ही देर में जॉन घर पर आता है क्रिस्टी उसे दिखनी के लिए आती है तब जॉन को इंजोरी हो चुकी होती है जब जॉन चोटे लड़के को उसके फादर से बचा रहा था तो उसके फादर ने इसका हाथ काट दिया था ये इसके हाथ को सब bandages वेगरा करकर देती है एक blanket लेती है और उसे पहना दी है अब next scene में दिखता है कि Arthur और उसका friend Elena के पास आई हुए है जो सब foster care में लड़किया है इन सब के नाम वेगरा उसे दे देती है जब ये दोनों जा रहे होते है तो क्रिस्टी का भी है उसे पता दे देती है क्रिस्टी के साथ एक mistake हुई थी जिसे वज़े से दूसरे आदमी के साथ रह रही है ये सब information ये अब Arthur को दे देती है Arthur का जो शख होता है ये foster care के official पर ही होता है जो आदमी क्रिस्टी को जॉन के हाथ छोड़ने के लिए था इसे लगता है कि ये ही serial killer है Arthur भी इसके घर पहुच जाता है घर में चानने के बाद इसे पता जलता है कि ये जो आदमी है इसकी लेड़की मर गई थी इसके wife ने भी इसे divorce दे दिया है तब Arthur सब investigation कर रहा हुता है तो उसे John पर भी शख जाता है जहाँ पर भी crime हो रहे थे वहाँ दो बार उसने उसे देखा था पहली बार चोर को पकड़ने हो गया था तब वहाँ उसे देखा था और next time एक आदमी ने अपनी wife को मार दिया था तब ही उस crime scene पर यह था Arthur फिर जॉन के घर पर आ जाता है बहुत सारी photograph यहाँ लगाई होती है यह वह देखता है यह बहुत सारी छोटी लड़कियों की भी photos होती है Arthur फिर जॉन के साथ meeting करता है जो सब यह हो रहा है इसका जो भी सब suspicion है यह उसे पूछता है जॉन केता है कि लोगों के emotion से में पता कर सकता हो कि वो अब क्या करने वाले है उनकी दिमाग में क्या चल रहा है यह सब जॉन को पता चल जाता है जिस जगा पर जॉन गया था यह इसकी instinct उसे लेकर गई थी इससे एक अलग feeling आती थी और वो उसको follow करता था अब next scene में हमें दिखता है क्रिस्टी अपने मदर से मिलने के लिए आई होती है इसके school में gathering होने वाले होती है वहाँ वो sing करने वाले होती है अपनी मदर को एक गाना sing करकर वो सुना रही होती है तभी इसे चकर आ जाती है और ही गिर जाती है टॉक्टर फिर जॉन को बुलाती है जॉन को पता चलता है कि क्रिस्टी जुए इसको cornea transparent करवाना पड़ेगा नहीं तो इसकी जो eyesight है ये पूई जा सकती है इसी वज़े से इसे चकर आई थी आर्थर जॉन का सब बैगराण्स वगरा चेक करवाता है जॉन जो था या लग कंट्री में था और उसके पहले murder हुआ था अब जॉन पर जो suspicion है वो अब सब चला गया है नेक सिन में आर्थर अपने boss के साथ होता है जो सब updates है या अपने boss को दे रहा होता है यानि कि foster care का official उसके बारे में इससे कहता है अब foster care के official पर इसका और भी ज़्यादा गाड़ा शक हो जाता है नेक सिन में हमें देखता है कि जो चोर आर्थर पकड़ने पाया था वो सीटी में है एक घर में वो घुश जाता है इस घर में हम देखते है कि serial killer की जो डॉल थी वो यहाँ मोजो थे यानि कि जो घर है यह serial killer का है यहाँ पर वो एक pot देखता है और इसमें mushrooms पड़े होते है हमें मालूम है यह जो mushroom से यह drugs की तरह गाम करते है यह चोर खा लेता है जब यहाँ से बाहर निकल जाता है तो है हस्ते हस्ते स्टीट से जा रहा होता है इस drugs के नशे में होता है इस स्टीट में जोरी कर रहा होता है तो भी इसे पकड़ा जाता है और police custody में आ जाता है पर जब ये ज़ौन को देखती है तो भो अच्छे से काने लग जाती है इसकी मदर का माइंड इसने रिड़ किया था क्रिस्टी को कहता है कि मुझे तुमें कुछ secret बता रहा है यह उसके कान में उसकी जो abilities है इसका secret बता देता है यह से भुषता है अगर तुम कहीं भी जा सको तुमें कहा जाना है क्रिस्टी फिर जार roller coaster विगरा होता है वहाँ उसे लेकर आती है एक बहुत ही अच्छा सा डे वोस पेंट करती है जब ये दोनों रिवर में बोट से जा रहे होते है तो क्रिस्टी जॉन की कैमेरे के बारे में भुशती है ये इसे कैमेरा कैसे चलाते है ये सिखना जाती है ये इसे कैमेरा कैसे चलाते है ये सिखना जाती है जॉन भी से सब को चीखा देता है जॉन की जब वो फोटर ले रहे होती है तो हस नहीं रहा होता तो इसे हसने के लिए वो बोलती है जब ये घर वापस आ रहे होते है तो रस्ते के सैन में एक पंची इंजोर होकर नीची गिरा होता है जॉन सिर्फ इसे देख लेता है क्रिस्टी जब यह देख थी तूससे कहती है कि इसके बच्चे होंगे यह उनकी मदर है तो तुम्हें इसी मदद करने चाहिए थी जॉन कहता है कि अगर मैं चाहता फिर भी इनकी मदद नहीं कर पाता अगर मैं इनकी मदद करता फिर भी यह मर ही जाती तो इसमें करने का फायदा क्या क्रिस्टी को यह बहुत ही बसना लगता है वो खेती है वो खेती कि मेरी मदर उटने वाली है जैसे तुम इस पंचे पर गिव अप कर रहे हो उसी तरह से मैं उस पर गिव अप नहीं करने वाली इसकी मदर फिर से उठेगी इसी होप पर यह जी रही होती है पर जॉन इस तिंगिंग को सपोर्ट नहीं करता इसी वज़े से क्रिस्टी को बहुत ही बुरा लगता है इसे हेट करती है यह कहक कर पर वहाँ से चले चाती है क्रिस्टी ने जो जॉन की फोटो लिए होती है वो प्रिंट कर रहाता है जब इसे वो देखता है तो अपने आप से कहता है यह तुम यह स्माइल करना डिसर्व नहीं करते है जॉन की फ्रेंड में सुसाइट कर ली थी तो अपने आपको यह गुनेगार मानता है वो इसे हल्प कर सकता था पर इसने नहीं की थी आर्थर को लगता है क्रिस्टी को छोड़ने के लिए फॉस्टर केर का ओफिशल आया था अब उसका जो नेक्स टार्गेट होगा वो क्रिस्टी हो सकती है इसलिए क्रिस्टी को प्रोटेक्ट करने के लिए उसके वो पीछे ही रहता है क्रिस्टी अपने मदर से मिलने जाती है उसकी फोटोस लेती है स्टेट से जब यह जा रही होती है तो इसे फिर से जखकर आ जाती है इसे आई ट्रांस्प्लांट की बहुत ही जरूरत है वरना इसकी पूरी आई साइट चरी जाएगी जब इसे जग कराती है तो अब आर्थर इसे देखनी के लिए जा रहोता है यह रस्ते से क्रॉस कर रहोता है तो भी सिरियल किलर इसे अपने गाड़ी से टकरा देता है क्रिस्टी आगवा हो चुकी है आर्थर होस्पिटल में होता है वो पुली स्टेशन में आ चुका होता है क्या हुआ यह सब वो उसे समझाता है पुली स्टेशन में ही इन्हें और एक न्यूज मिलती है और एक लड़की की डेड़ बॉड़ी इसे मिली हुई होती है जौन अब बहुत ही डर जाता है, यह डरते हुए ही उस crime scene पर भोशता है, जब यह लाज देखता है, यह क्रिस्टी की नहीं होती, आर्थर जौन को घर जाने के लिए बोलता है, आर्थर जब पुलिस टेशन में पहुशता है, तो वहाँ वही चोर होता है, जो मश्रूम खाक घर पर पातिकर वह डर्ग हो गया था, यह मुश्रूम के बारे में और दुसरी पुलिस आफिसर को बता रहा होता है, तो यह आर्थर ओक्लिक होता है, आर्थर को पता चल जाता है, यह सिलर कृलर का वह घर पैटा पता उसे पूचता है, यह जो जो गर था इस घर से उसने एक टेप चोरिक ही थी इस टेप में एक छोटी लड़की थी जिसका मर्डर उचुका है आर्थर और सब पुलिस जिस घर का पता उसने दिया होता है इस घर पहुच जाते है जॉन जब घर जाता है तो आपने आपको कोसने लग जाता है जॉन की परचाई उसे शीशे में देखने लग जाता है थोड़ी देर बाद यह पुली स्टेशन में आता है पुली स्टेशन में आने के बाद इसे सीरियल किलर का जो घर है मिल चुका है इसके बारे में पता चल जाता है जो टेप चोर के पास थी यह इसे दिखाई जाती है इस टेप से इसकी इंस्टींट स इसे पता चल जाता है कि foster care में जो Elena थी यही serial killer है अब Nixon में हमें Elena के साथ Christie दिखती है Elena उसे कह रहे होती है कि ठीक है सब ठीक है मैं तुम्हें हाट नहीं करने वाली मैं तुम्हें तो एक अच्छी जगा पहुचाने वाली हूँ यह उसी कहती है कि तुम्हें अब heaven में जाना है Nixon में में दिखता है कि John अपनी power से जिस जगा पर serial killer है उसे हो ढूंड लेता है इस जगा पर हो जाता है तो Elena छुप जाती है Christie को उसने mushroom का सुप दिया होता है जिसे हो सोग गई होती है अब पुलिस को भी पता चल जाता है कि जो Elena है यही serial किया रहे Elena एक psychopath है और इसका diagnosis भी हुआ था यह भी उन्हें पता चल जाता है John जब Christie को ढूंड लेता है तो Elena वहा आती है और कहती है कि मेरी बेवी को मुझे वापच कर दो इसे लगता है कि Christie इसके ही बेटी है Elena फिर एक दर्णा लेती है और इसके पेट में डाल देती है Christie को बचाने के लिए वो यह सब कर रही है John उससे कहता है कि यह जो सब तुम कर रही हो यह सब खतम हो चुका है Elena एक psychopath होती है तो केटी कुछ भी खतम नहीं हुआ है Elena की वज़े से इस घर को आग लग गई होती है तो इसी आग में उपने आपको जला देती है John बहुत ही injured हो चुका होता है तो वो अब Christie को बचाने पा रहा होता फिर वो पूरा try करता है जब Arthur वहाँ पहुचता है तो Christie को बचाने के लिए वो अंदर बहुच जाता है John Christie को बचाते बचाते जल भी जाता है Arthur जब अंदर आता है तो John उसे कहता है कि सिर्फ Christie को बचा लो पहले इसे लेकर जाओ और फिर मुझे बचाने के लिए आना John को पता होता है कि वो अब बचने नहीं वाला जब आख खतम हो जाती है तब अंदर जाते है John को वो जब देखते है तो John ने अपनी आखो पर अपने हाथ रखे होते है Christie को आई ड्रांस्प्रांट की जरूरत है तो मरने के बाद अपनी आख वो Christie को देना चाता है Christie को अब आख मिल जाती है John की funeral पर Christie हमें दिखती है यहाँ पर Arthur भी होता है Arthur Christie को कहता है कि वो अच्छे place में होगा वो अब birds भी होते हैं यह कहता है कि birds को इस sound वो सुन रहा होगा Christie फिर Arthur का कहती है कि यह सुन नहीं पाता था John ने उसे एक secret बताया था यह वही secret था जो सब लोग बोल रहे थे यह कभी भी इसे सुनने नहीं देता था पर इनका mind जो था यह वो read कर लेता था इनकी feelings के तुरू यह क्या बता रहे है यह इसे समझ में आ जाता था John का car accident होआ था इसे वचे से इसके hearing सब चली गई थी Christie कहती है कि मुझे पता है कि वो एक अच्छी जगा है अब last scene में हमें दिखता है कि John जो है heaven में अपनी friend के साथ है John की friend हस रही होती है तो John कहता है कि तुम क्यों हस रही हो वो कहती है तुम्हारे आसपास मझे बहुत ही comfortable महसूस होता है यह कहता है कि तुम मझे बहुत ही like करती हो इसलिए मुझे पता है इसकी friend उसे कहती है तुम्हें कैसे बता तुम तुम मुझे सुन में नहीं सकते है जॉन के था है तुम्हेरे हार्ट को में सुन सकता हूँ यही यह movie खतम हो जाती है जॉन के पास जो ability थी जिससे लोगों के thoughts वो सुन सकता है था वो कैसे fail कर रहे हैं जैसा वो सुन सकता था उसकी friend को जब help चाहिए थी उसे help नहीं कर पाया इसके बाद उससे लगता था कि वो क मुक्ती की तरह था जाते जाते क्रिस्टी को उसकी आखे वो दे कर गया इसके बाद हो heaven में बहुत चुका है और अपनी friend को इसने पा लिया है हमारे साथ कोई हाथसा होता है इसके बाद हमारे belief चेंज हो जाते है हमें लगता है कि हम यह नहीं कर सकते वो नहीं कर सकते एक फ समझते है इससे चेंज करने के लिए हमारे पास बहुत सारी opportunities आती है हमें यह समझना चाहिए और किसी अच्छे जीस के लिए अपने आपको बदल देना चाहिए इससी एक message के साथ ही movie end हो जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो क लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहे तो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेए यह आपको सब movies मिलती रहे है बेल नटिवेशन आइकोन भी दमाना मत भूले यानि किसी भी वीडियो को आप मिस्स ना कर पाए हम विसे मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिये